जय श्री श्याम।
जय श्री श्याम।
क्या नाम है आपका?
मुझे डॉक्टर उपदेश शंखधार के नाम से जाना जाता है।
कहाँ रहते हैं आप?
बदायूं जनपद की बिलसी तहसील में ग्राम भतरी गोवर्धनपुर।
मनौना धाम कब से आ रहे हैं?
मनौना धाम लगभग छः महीने होने जा रहे हैं। मैं छः महीने से लगातार आ रहा हूँ और एक बात बड़ा स्पष्ट कर दूँ कि बाबा की कृपा किस समय किस रूप में हो जाए, ये कहा नहीं जा सकता। मैं थोड़ी सी पृष्ठभूमि बताऊँ अपने बारे में। 2020 में मेरी पत्नी का कैंसर संबंधी ऑपरेशन हुआ था। उन्हें कैंसर हो गया था किडनी में। तो उसके बाद मतलब जो है बेटे के दोनों एक पैर में फ्रैक्चर, एक पैर का मांस फट जाना, फिर पिछले बार दीपावली पर ही मैं, मुझे हृदय रोग उत्पन्न होना, ये सारी स्थितियाँ जो रहीं, इनसे काफ़ी कुछ मेरा मन टूट गया था, विचलित हो गया था। उसके बाद बाबा की जब से मैं शरण में आया हूँ, उसके बाद मुझे अभी लगभग दो महीने पहले एक रोग हुआ। डॉक्टर ने कहा कि पहले आपका गाल ब्लेडर का ऑपरेशन हुआ था, पित्त की थैली का। वहाँ पर एक मतलब पाचन तंत्री होती है, पाचन शक्ति को मतलब जो है रोकने के लिए एक नली होती है, वो नली जो है आपकी बंद हो चुकी है और इसका ऑपरेशन हुआ। मैं बाबा के दरबार में आया, मेरी श्रीमती जी आई, उन्होंने महंत जी यहाँ पर उपस्थित हैं, महंत जी की से प्रार्थना की कि बाबा से हमारे लिए दुआएँ करें, क्योंकि मतलब जो है पिछले काफ़ी समय से बीमारियों से ग्रस्त हैं और कोई ऑपरेशन कराने की स्थिति में समय नहीं है।
कुर्सी कर लेते हो।
तो बाबा की कृपा हुई, महंत जी ने हमारे लिए दुआएँ की। इसके फलस्वरूप अब मुझे नहीं लगता कि उस ऑपरेशन की ज़रूरत है, क्योंकि मेरे पेट में कहीं कोई पीड़ा, इस तरीके की पीड़ा के कोई चिन्ह नहीं दिखाई देते हैं। अभी चार पाँच दिन पहले मैं महंत जी की शरण में आया, बाबा के दरबार में बहुत भीड़ थी, मैंने अनुमति मांगी, मुझे दर्शन मिले और महंत जी ने मुझे पानी पढ़कर दिया। एक बीमारी हुई हरपीस, जिसके फल के ऊपर होते हैं और उसके कांटे अंदर असहनीय चुभन देते हैं। ना रात में मैं लेट सकता था, रात भर मतलब जो है कराहता रहता था, कभी-कभी आंखों से आंसू भी निकल आते थे। ऐसी स्थिति में मतलब जो है आपने जब पानी पढ़कर दिया बाबा के नाम का, तो मुझे बहुत लाभ हुआ। इतना लाभ हुआ कि अब मैं अपने लिए पूरी तरीके से स्वस्थ महसूस कर रहा हूँ। बाबा खाटू श्याम बाबा सदैव मुझ पर और मेरे परिवार पर कृपा बनाए रखें और प्रिय हमारे बहुत ही प्रिय हैं जो इस मंदिर के महंत हैं सम्माननीय, जिन्होंने संपूर्ण क्षेत्र में नहीं पूरे बरेली मंडल और पूरी उत्तर प्रदेश को गौरवान्वित कर दिया इस माध्यम से। मनौना जो एक छोटा सा गांव हुआ करता था, आज मनौना मनौना धाम के रूप से जाना जाता है संपूर्ण भारतवर्ष में। ये बड़े ही उल्लेखनीय बात है।
आज महंत जी का जन्मदिन है। दो पंक्तियाँ केवल मैं मैं मेरी शुभकामनाएं समझ लीजिए या मेरा आशीष समझ लीजिए, क्योंकि वो मुझसे आयु में छोटे हैं और मैं कर्म से एक शिक्षक हूँ, तो इसलिए आशीर्वाद देने का अधिकार रखता हूँ। दीर्घायु अमित वर्षों की, दीर्घायु अमित वर्षों की प्रिय महंत जी पाए। जन्मदिन आपका हम सब श्रद्धा से सदा मनाएं। आज के अवसर पर बस इतना ही। प्रिय महंत जी को जन्मदिन की कोट से शुभकामनाएं।
जय श्री राम।
जय श्री श्याम।
बोल मनौना धाम की। जय।